Welcome to Pankaj commerce classes. आप सभी jharkhandTGT PGT एस्पिरेंट्स का एक बार फिर से स्वागत है। आज का सेशन है हमारा वैल्यूएशन ऑफ गुडविल पर, और इस पर रिलेटेड क्वेश्चन जो कि इम्पोर्टेंट बनते हैं आपके एग्जाम के लिए, वो आइए हम स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। तो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following method of valuation of goodwill is commonly used in case of joint stock companies. संयुक्त स्कंद प्रमंडल की दशा में सामान्यतः ख्याति के मूल्यांकन की कौन सी पद्धति प्रयोग की जाती है? ऑप्शन देखिए, A actual average profit, B super profit अधिलाभ और अधिलाभ विधि, और सी स्लाइडिंग स्केल मेथड सरकवा अनुपाप अनुमाप पद्धति, और D none of the above three. तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा बी सुपर प्रॉफिट मेथड का यूटिलाइजेशन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to the best method of valuation of goodwill is, ख्याति के मूल्यांकन की श्रेष्ठ पद्धति क्या है? देखिए ख्याति के मूल्यांकन की लगभग चार पद्धतियां हैं, चार पद्धतियां हैं जिनमें से श्रेष्ठ पद्धति पूछ रहे हैं। तो ऑप्शन देखिए, एनुइटी मेथड वार्षिक पद्धति, बी सुपर प्रॉफिट मेथड आदि लाभ पद्धति, सी एवरेज प्रॉफिट मेथड औसत लाभ पद्धति, D none of the above three. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, एनुइटी मेथड ही ख्याति की मूल्यांकन की सर्वश्रेष्ठ पद्धति है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the nature of which animal is similar to that of goodwill. कहते ख्याति का स्वभाव किस जानवर के स्वभाव के समान है? तो आप देखते हैं कि, कि जो ख्याति की स्वभाव है जानवरों के हिसाब से देखते हैं तो उसमें हमारा है कि dog type, cat type, rat type, है ना। यहाँ पर आप देखते हैं कि जो बफेलो, हॉर्स और कैमल हैं ये उनमें से कोई नहीं है। कैट टाइप ही जो है ख्याति में जो जिस जानवर का नाम लिया जाता है ख्याति के स्वभाव में, नेचर्ड गुडविल में, तो वो कैट टाइप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि goodwill is the present value of a firm anticipated excess earning, who is the writer of the above statement. किसने कहा कि ख्याति एक फर्म के अनुमानित अधिअर्जन का वर्तमान मूल्य है? तो ऑप्शन देखिए इसमें A Morrissey, B R Wilkinson, C Lord Macnaghten और डी है डीपी लीक। तो इसका राइट ऑप्शन है ए, मॉरिसे ने ये कहा था। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुडविल is shown in, ख्याति दिखाई जाती है। ऑप्शन देखिए ए ट्रेडिंग अकाउंट में, B profit and loss statement में, सी स्टेट में असेट्स में और डी लायबिलिटीज में। तो ख्याति एक इंटेंजिबल असेट है, गुडविल एक इंटेंजिबल असेट है और इसे हम बैलेंस शीट में असेट साइड में ही शो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डॉग गुडविल इज कुत्ता ख्याति है, तो ये कुत्ते मतलब डॉग नेचर्ड गुडविल क्या है, वैल्यूएबल है, बी लेस वैल्यूएबल है, सी मोर वैल्यूएबल अधिक मूल्यवान है, और D none of the above. तो इसका राइट आंसर है लेस वैल्यूएबल है। देखिए कुत्ता अपने मालिक का वफादार होता है और वो मालिक के साथ ही रहता है हमेशा, और मालिक के चले जाने पर वो भी चला जाता है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो ये एक अच्छी चीज़ है, लेकिन क्या है गुडविल के हिसाब से देखिएगा कि कोई भी ऐसा व्यापार जिसकी गुडविल उसके ओनर के साथ ही है, तो वो अगर उसकी वैल्यू उतनी ज़्यादा नहीं हो पाएगी। कारण क्या है कि जब कभी उस बिजनेस को कोई दूसरे पर्सन को सेल किया जाएगा तो भाई जो सेल जो परचेज करेगा बिजनेस वो पैसा लगाने वाला होगा, वो उस चीज़ पे पैसा क्यों लगाएगा ज़्यादा, उसका मूल्यांकन क्यों ज़्यादा करेगा जो चीज़ उसकी अपनी हो ही नहीं सकती है। तो इसलिए जो है ये, अ, लेस वैल्यूएबल इसका राइट आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Under what heading goodwill is shown in the asset side, संपत्ति पक्ष के किस शीर्षक में पूछा गया है। तो ए देखिए fixed asset, B current asset, C investment, D miscellaneous asset. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फिक्स्ड असेट। देखिए फिक्स्ड असेट में जो दो तरह के असेट होती है, एक टेंजिबल असेट होती है, इंटेंजिबल असेट होती है। तो जो गुडविल है वह इंटेंजिबल असेट की श्रेणी में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Valuation of goodwill is essential, ख्याति का मूल्यांकन करना परम आवश्यक है। कब आवश्यक है? At the time of issue of share, at the time of sale of company, at the time of forfeiture of share, D none of the above. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जब कभी हम किसी भी कंपनी को सेल करते तो उस टाइम पे गुडविल का वैल्यूएशन करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, method of valuation of goodwill is, ख्याति के मूल्यांकन की एक विधि है। ऑप्शन देखिए, gross profit method, B super profit method, C operating profit method, D capital reserve method. तो आपको मालूम है कि ख्याति के मूल्यांकन की एक विधि इसमें से कौन सी है, वो है B super profit method will be the right option. Next question देखिए, the value of goodwill will be more in case of, अब किस दशा में ख्याति का मूल्यांकन अधिक होगा? तो ऑप्शन देखिए, dog goodwill, B cat rat goodwill, C cat goodwill, D rabbit goodwill. तो इसमें जो मोस्ट वैल्यूएबल गुडविल होगी वो कैट नेचर्ड गुडविल होती है। C will be the right answer. Next question देखिए, method of depreciation and goodwill is, ख्याति पर ह्रास काटने की विधि है। तो ऑप्शन देखिए, ए फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड, स्थायी किस्त पद्धति, बी डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड, घटती शेष पद्धति जिसे हम क्रमागत ह्रास पद्धति के नाम से भी जानते हैं, सी एनुटी मेथड, वार्षिकी विधि, और डी नो डेप्रिसिएशन चार्ज, किसी प्रकार का ह्रास नहीं काटा जाता है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी विल बी, कि ख्याति पर ह्रास कोई भी तरह का नहीं काटा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is not included in capital employed. निम्नलिखित में से किसे विनियोजित पूंजी में सम्मिलित नहीं किया जाता है? ऑप्शन देखिए, फिक्सिशियस असेट कृत्रिम संपत्तियों को, बी करंट असेट चालू संपत्तियों को, सी फिक्स्ड असेट स्थायी संपत्तियों को, डी इंटेंजिबल असेट अमूर्त संपत्तियों को। तो देखिए, जब कभी भी हम विनियोजित पूंजी में क्या नहीं सम्मिलित करते, कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट करते नेट असेट मेथड से, तो हम फिक्सिशियस असेट को कभी भी इंक्लूड नहीं करते हैं। तो फिक्सिशियस असेट मतलब कृत्रिम संपत्तियां, जैसे कि आप देखते हैं preliminary expenses, discount on issue of share, discount on issue of debenture, ये सब, या प्रॉफिट लॉस का डेबिट बैलेंस, ये सब फिक्सिशियस असेट हैं और इनको हम इंक्लूड नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following method will give higher amount of goodwill. निम्नलिखित पद्धतियों में से किसमें ख्याति की राशि अधिक आएगी? ऑप्शन देखिए, capitalisation of super profit method, अधिलाभ पूंजीकरण विधि, B annuity of super profit method, अधिलाभ वार्षिक विधि, सी सुपर प्रॉफिट मेथड, अधिलाभ विधि, और डी एवरेज प्रॉफिट मेथड, औसत लाभ विधि। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? A will be the right answer, capitalisation of super profit method, अधिलाभ पूंजीकरण विधि में ख्याति की राशि अधिक आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the value of goodwill is maximum when it is. ख्याति का मूल्य अधिकतम होता है जब वो होती है A cat nature, D B dog natured कुत्ते के स्वभाव की, सी रैट नेचर्ड चूहे के स्वभाव की, डी रैबिट नेचर खरगोश के स्वभाव की। तो इसका जो राइट आंसर है वो ए है, कैट नेचर्ड गुडविल। जब भी बिल्ली के स्वभाव की ख्याति होगी तो उसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी। Next question, which of the following method is not concern with the valuation of goodwill. निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति ख्याति के मूल्यांकन संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन देखिए, नेट असेट मेथड, शुद्ध संपत्ति विधि, B average profit method, C annuity method, D all of the above. तो द राइट ऑप्शन ऑप्शन हो जाएगा नेट असेट मेथड से गुडविल का कैलकुलेशन नहीं होता है, और average profit method, annuity method, ये गुडविल की वैल्यूएशन की मेथड्स हैं। तो इसका राइट आंसर आंसर क्या हो जाएगा? A will be the right answer. Next question देखिए, in general the most appropriate method of valuation of goodwill is. सामान्यतः ख्याति के मूल्यांकन की सर्वाधिक उपयुक्त विधि है। A years purchase of super profit method, क्रय वर्षीय अधिलाभ विधि, B years purchase average profit method, क्रय वर्षीय औसत लाभ विधि, C annuity of super profit method, अधिलाभ वार्षिकी विधि, और D capitalisation of super profit method, अधिलाभ पूंजीकरण विधि। तो सामान्यतः ख्याति के मूल्यांकन की सर्वाधिक उपयुक्त विधि इनमें से है, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका C, annuity of super profit method. Next question देखिए, Annuity method is the best method of calculation of goodwill. वार्षिकी विधि ख्याति के मूल्यांकन की सर्वोत्तम विधि है क्योंकि ऑप्शन देखिए A there is no loss of purchaser and seller, क्रेता तथा विक्रेता को हानि नहीं होती है। B consider the element of interest, ब्याज तत्व को ध्यान में रखा जाता है। C based on the present value of rupees, रुपए के वर्तमान मूल्य पर आधारित है। D all of the above, उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट ऑप्शन है D all of the above. इन्हीं सभी के कारण ही वार्षिकी विधि के मूल्यांकन को सर्वोत्तम विधि माना गया है, एनुटी मेथड को सर्वोत्तम विधि माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following method do not require calculation of super profit. इनमें से किसे सुपर प्रॉफिट कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं होती है? तो सुपर प्रॉफिट मेथड में तो इसमें तो होगी जरूरत। B capitalisation of super profit, इसमें भी होगी। सी एवरेज प्रॉफिट मेथड, औसत लाभ विधि में ए सुपर प्रॉफिट को कैलकुलेट करने की किसी प्रकार की जरूरत नहीं होती है। तो C will be the right option. Next question देखिए, Weighted average method is applied in the valuation of goodwill when, जो ख्याति निर्धारण में भारित औसती लाभ यानी कि वेटेड एवरेज मेथड का प्रयोग किया जाता है, कब प्रयोग किया जाता है? Option A profits are decreasing continuously, लाभ लगातार घट रहे हैं। B profit are increasing continuously, लाभ लगातार बढ़ रहे हैं। C profits are changing unevenly, लाभों में असमान परिवर्तन हो। D there is stability in profits, लाभों में स्थिरता हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी कि profits are increasing continuously. Important question हो सकता है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि कब हम वेटेड एवरेज का मेथड को अप्लाई करते हैं, तो जब प्रॉफिट जो है लगातार बढ़ रहे हैं तो वेटेड एवरेज को अप्लाई करना अच्छा है। नेक्स्ट देखिए, the goodwill on purchase of business is, कोई व्यापार क्रय पर जो ख्याति होती है उसको आ, क्या है, मतलब ऑप्शन देखिए purchase consideration plus net asset, B purchase consideration में से नेट असेट माइनस करते, सी नेट असेट में से परचेज कंसिडरेशन माइनस करते, डी नेट असेट या परचेज कंसिडरेशन। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा बी कि परचेज कंसिडरेशन से जब नेट असेट माइनस करते हैं, मतलब आप ऐसे समझिए कि जब नेट असेट होती है वो ज़्यादा, वो असेट कम होती है और परचेज कंसिडरेशन हम ज़्यादा देते हैं, तो परचेजर के लिए जो ज़्यादा अमाउंट दिया जाता है वो किस बात के लिए दिया जाता है, गुडविल के लिए। और नेट असेट का फार्मूला आप जानते हैं कि जो भी असेट्स होती टोटल असेट्स है और उसमें से एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ को माइनस कर देते हैं, या रिवैल्यूएटेड असेट है उसमें से एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ को माइनस कर देते हैं, तो हमारा नेट असेट आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लीगल कॉन्सेप्ट ऑफ गुडविल, ख्याति के वैधानिक अवधारणा। ए कस्टमर गुडविल, ग्राहक ख्याति। बी प्रॉफिट अर्निंग कैपेसिटी, लाभ अर्जन क्षमता। सी ए और बी, ए और बी दोनों। D none of the above. तो इसका राइट आंसर है सी ए और बी, यानी कि ये कस्टमर गुडविल भी है और प्रॉफिट अर्निंग कैपेसिटी को भी दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, It is not necessary to determine goodwill, ख्याति का निर्धारण आवश्यक नहीं है। अब देखिए पहला ऑप्शन है A, at the time of absorption of companies, कंपनियों के सम्मिलन के समय पर नहीं जरूरत है। B at the time of amalgamation of companies, कंपनियों के एकीकरण के समय पर। C at the time of winding up company, company के समापन के समय पर। और डी नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए गुडविल का वैल्यूएशन कब जरूरी नहीं होगा, जब कोई कंपनी समाप्त हो रही होगी तो उस टाइम पे गुडविल का वैल्यूएशन का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। तो इस प्रकार सी राइट आंसर है at the time of winding up company. Next question देखिए, गुडविल इज ट्रीटेड, ख्याति मानी जाती है। ऑप्शन देखिए, रेपुटेशन ऑफ बिजनेस, व्यवसाय में संस्थान की प्रतिष्ठा मानी जाती है। कैपेसिटी टू अट्रैक्ट कस्टमर, ग्राहकों को आकर्षित करने की क्षमता मानी जाती है। वैल्यू ऑफ क्वालिटी प्रोडक्ट, उत्पाद की गुणवत्ता का मूल्य है। D all of the above. तो ये जो तीनों के तीनों हैं ये कहीं ना कहीं गुडविल की क्वालिटीज़ मानी जाती हैं, इनके फीचर्स हैं। तो इस प्रकार इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा D all of the above. Next question है, the determination and existence of goodwill is important not its definition. कहते हैं कि गुडविल का डिटर्मिनेशन जो है उसका एग्जिस्टेंस ये इंपॉर्टेंट है, ना कि जो है किसी की परिभाषा। तो ख्याति का निर्धारण तथा अस्तित्व महत्वपूर्ण है, ना कि उसकी परिभाषा। यह धारणा संबंधित है ए लॉ से, बी अकाउंटिंग से, सी इकोनॉमिक्स से, डी नन ऑफ these. तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, ये धारणा अकाउंटिंग से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the accounting treatment of goodwill, ख्याति का लेखांकन व्यवहार है। A writing off from capital profit, पूंजीगत लाभों में से अपलेखन। बी रिप्लेसमेंट, पुनर्स्थापन। सी प्रोवाइडिंग डेप्रिसिएशन, ह्रास काटना। डी नो ट्रीटमेंट, कोई व्यवहार नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है writing off from capital profit, पूंजीगत लाभों में से अपलेखन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the meaning of super profit is, अधिलाभ का आशय है। ऑप्शन देखिए, actual average profit being more than normal profit, कि वास्तविक औसत लाभ जो है वो सामान्य लाभ पर अधिक है। B actual average profit being more than the gross profit, वास्तविक औसत लाभ का सकल लाभ पर अधिक। C actual average profit being less than normal profit, वास्तविक औसत लाभों की सामान्यता सामान्य लाभों से कमी। डी ऑल ऑफ the above, उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है Actual average profit being more than normal profit. जो एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट है वो नॉर्मल प्रॉफिट से ऊपर होता है, तो सुपर प्रॉफिट का यही फार्मूला होता है कि एक्चुअल प्रॉफिट जो भी है वो नॉर्मल प्रॉफिट से जितना भी ज़्यादा होता है वही होता है सुपर प्रॉफिट। तो A will be the right answer. Next question देखिए, the reasonable remuneration to the owner of the business will be from average profit. व्यापार के स्वामी का उचित पारिश्रमिक औसत लाभों में से। ऑप्शन देखिए, ए डिडक्टेड घटाया जाएगा, बी एडेड जोड़ा जाएगा, सी केप्ट अपार्ट दूर रखा जाएगा, डी नो ट्रीटमेंट कोई व्यवहार नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ए will be, ये डिडक्टेड। व्यापार के स्वामी का उचित पारिश्रमिक जो है वो औसत लाभों में से। आप देखेंगे कि जो एवरेज प्रॉफिट हमारा कैलकुलेट होता था उस सबसे पहले उसमें से जो भी व्यापार का स्वामी है अगर उसकी कोई सैलरी बन रही तो उसको डिडक्ट करेंगे, उसके बाद ही उससे हम गुडविल का कैलकुलेशन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which accounting standard relate to goodwill. तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 14, AS 10, लेखांकन प्रमाप 10, AS 3 लेखांकन प्रमाप 3, AS 21 लेखांकन प्रमाप 21। तो राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा बी। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 में चूंकि फिक्स्ड एसेट से रिलेटेड होता और फिक्स्ड एसेट में ही टेंजिबल एसेट्स में और इनटेंजिबल एसेट में आता है गुडविल, तो AS 10 will be the right option. Next question देखिए, एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड इसका 1,20,000 और नॉर्मल रेट कितना है 10%। Real average profit 40,000, super profit will be. तो कहते हैं औसत विनियोजित पूंजी कितना है, तो पहले तो हम एवरेज प्रॉफिट निकाल लेते हैं। तो एवरेज प्रॉफिट तो खुद ही दे रखा है ना, एवरेज प्रॉफिट कितना दे रखा, 40,000 दे रखा है, 40,000 दे रखा है। एवरेज प्रॉफिट कितना दे रखा है, 40,000 दे रखा है। और नॉर्मल प्रॉफिट जैसा कि हम कैलकुलेट कर देते हैं, कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कि विनियोजित पूंजी इंटू जो भी normal rate of return upon 100। तो देखिए कैपिटल एम्प्लॉयड इसका कितना है, यह है 1,20,000 है और इसका जो विनियोजित पूंजी का रेट है वो 10% है। इस तरह से ये क्या हो जाएगा, 12,000 हो जाएगा। अब देखिए सुपर प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए average profit minus normal profit का फार्मूला लगाएंगे। तो एवरेज प्रॉफिट आपका है 40,000 और 40,000 में से ये 12,000 माइनस कर देंगे तो कितना आ जा रहा है इससे 28,000, कितना आ रहा है 28,000 रुपीज़ जो है वो है सुपर प्रॉफिट। तो देखिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए 28,000। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, और the profit of last 4 years of Ashok and Alok are 12,000, 18,000, 20,000, 10,000. The value of goodwill based on the 3 year purchase of average profit of last 4 year. देखिए एवरेज प्रॉफिट मेथड का सिंपल क्वेश्चन है ये कि हम एवरेज प्रॉफिट मेथड में क्या कर देते हैं, सम ऑफ द प्रॉफिट्स या जो भी लॉसेज अगर तो डिडक्ट कर देते हैं अपन नंबर ऑफ ईयर्स। तो प्रॉफिट देखिए अशोक और आलोक के जो 4 साल के लाभ हैं वो कितने हैं कि 12,000 प्लस 18,000 और फिर इसमें ऐड कर देंगे 20,000 और 10,000, देखिए ठीक है, और डिवाइड बाई 1 2 3 4 साल हैं, ऐड करेंगे 12 18, ये 30 20 50 10 60, 60,000 हो गया। और 60,000 से आप 4 को डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा 15,000। तो ये जो 15,000 आया है ये है एवरेज प्रॉफिट। अब कहते हैं कि, अ, 3 वर्षों के क्रय के आधार पर, तो जो गुडविल कैलकुलेट करना है ना, गुडविल कैलकुलेट करना है कैसे, average profit into number of purchase year. तो average profit into number of purchase year, तो नंबर ऑफ परचेज ईयर कितना दे रखा है 3, एवरेज प्रॉफिट कितना दे रखा है 15,000, यानी कि 15,000 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा गुडविल, जो कि एवरेज प्रॉफिट के बेसिस पे आ रहा है हमारा 45,000। और देखिए ऑप्शन में हम चेक करेंगे तो ए बी सी डी, तो सी में 45,000 लिखा हुआ और ये है राइट आंसर। तो ये थे आज के 30 क्वेश्चंस। हमारी क्लासेज अगर प्रैक्टिस सेट आपको पसंद आ रही है, आप चाहते हो कि जो भी समय आपके पास में है उसमें आपको क्लासेज दी जाएं जिसमें कि जो फार्मूले हैं उनका डिटेल स्ट्रक्चर, डिटेल चीज़ें समझाई जाएं जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए आपको फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं, आपके एग्ज़ाम को, एग्ज़ाम में आपको क्वालिफाई करा सकती हैं। तो इसके लिए हमें आप हमारा ऐप डाउनलोड करिए Pankaj commerce classes Play Store पर, हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है हमारा eight double zero five three four seven eight one nine. देखिए क्या होता है, समय जो मिला है वो सबको एक ही है, तो इसलिए निराश होने की किसी भी तरह की कोई आवश्यकता नहीं है। जो समय है वो सबके लिए है, तो उसी में आप बेस्ट पॉसिबिलिटी रख करके अपनी प्रिपरेशन करें और, अ, इसी से आपका जो है क्या होगा कि एग्ज़ाम क्वालिफाई होने के चांसेस बनते हैं। तो ये थे हमारे आज के 30 क्वेश्चन। Thanks for watching.
Now, students can enjoy online mode of digital learning with official app of Pankaj Commerce Classes available in Play Store.